हेलो हाय दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए फुल एम्प्लॉयमेंट की डेफिनेशन और इसका मीनिंग लेकर आई हूँ। तो देखो, the term full employment is used to signify signify a situation in which ordinary all those people who are willing to work at the prevailing wage rate get work. In these situations of equilibrium, some sort of unemployment may exist. It is called natural rate of unemployment. Full employment हमारी इकोनॉमी में एक ऐसी सिचुएशन होती है जब जो प्राइस हमें मार्केट में मिल रहा उसी प्राइस पर लोग क्या है, पीपल क्या है, वर्क कर रहे हो, तो उसे क्या कहते हैं हम फुल एम्प्लॉयमेंट। सपोज करो हम ठीक है काम कर रहे हो, बट अगर उस सिचुएशन में अगर हमें इनकम हमारी सपोज करो टेन थाउजेंड की है, बट उसी दूसरों को लगता है कि टेन थाउजेंड हमारे लिए क्या है, कम है, तो वो उस पर काम नहीं करते, तो वो क्या होंगे, बंदे तो अनएम्प्लॉयमेंट होंगे, है ना वो। बट वो क्या होगी, उसे हम वो हो सकता है, मतलब इनके कहने का मतलब है कि फुल एम्प्लॉयमेंट में हो सकता है कि कुछ अनएम्प्लॉयमेंट क्या है एग्जिस्ट करे ही करे। तो जो एग्जिस्ट करती है थोड़ी सी अनएम्प्लॉयमेंट, वो क्यों एग्जिस्ट करती है, क्योंकि जो वेज रेट उन्हें मिल रहा होता है उनकी मेहनत का, वो मतलब उन्हें ठीक नहीं लगता, उन्हें कम लगता है, इसलिए वो काम नहीं करते। तो उस उसको क्या कहते हैं, उस जो अनएम्प्लॉयमेंट उस वक्त एग्जिस्ट कर रही होती है फुल एम्प्लॉयमेंट के वक्त, उसे हम क्या कहते हैं, नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। इसे जो हमें पता है एक voluntary unemployment होती है, involuntary unemployment होती है। फुल एम्प्लॉयमेंट voluntary unemployment भी क्या है, एग्जिस्ट करती है। जो भी मैंने बताया जिसे हम नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं, वो एक तरह से voluntary unemployment होता है। बट जब हमारी इकोनॉमी में अनवॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट होगी तो कभी भी हमारी इकोनॉमी फुल सिचुएशन में नहीं होगी। मतलब जब फुल सिचुएशन फुल एम्प्लॉयमेंट चल रहा है हमारी इकोनॉमी में तो अनएम्प्लॉयमेंट कभी भी एग्जिस्ट नहीं करेगी, बट voluntary unemployment एग्जिस्ट कर भी सकती है, जिसे हम क्या कहते हैं, नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। मतलब क्या हुआ, उस वेज रेट पर जो हमें वेज रेट मिल रहा है उस पर वो इंसान काम नहीं करना चाहता, तो उसे क्या कहते हैं, नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट।